Black board education में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम हीट Thermodynamics के बारे में पढ़ेंगे, जो यह वीडियो का तीसरा वीडियो होगा Thermodynamics का। अगर आपको इस वीडियो का pdf चाहिए तो इस टेलीग्राम को ज्वाइन कर वहां से प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, कल आपको बताया गया था adiabatic change. Adiabatic change में आपका फॉर्मूला आ रहा था पी वी के पावर गामा बराबर कांस्टेंट। इसको प्रूफ करते हैं, या ऐसे देता है कि relation between P V and T for adiabatic change. Adiabatic change का हिंदी होता है रुद्रोष्म परिवर्तन। रुद्रोष्म परिवर्तन के लिए पी, वी और टी के बीच संबंध, जहाँ पी प्रेशर है, वी वॉल्यूम है और टी टेम्परेचर है। फॉर adiabatic change, रुद्रोष्म परिवर्तन के लिए डी क्यू बराबर जीरो, जो कल बता दिया गया था इसके पहले वाले वीडियो में, जो डी क्यू जो होता है इसमें जीरो होता है, हीट इसमें चेंज नहीं होता, इसलिए डी क्यू जीरो हो जाएगा। First law of thermodynamics, thermodynamics के फर्स्ट लॉ से D U plus D W बराबर होता है डी क्यू, जहाँ डी क्यू बराबर है जीरो। और हम यह भी जानते हैं कि डी क्यू डी यू बराबर mu C V D T and D W बराबर होता है पी डी वी। अब दोनों का मान पुट करेंगे तो हो जाएगा mu C V D T plus P D V बराबर जीरो। इसको मान लेते हैं समीकरण एक। अब for gas equation, ideal gas equation होता है पी वी बराबर म्यू आर टी, जहां आर गैस कंस्टेंट है। अब एक फार्मूला होता है you into we का डिफ्रेंसिएशन यदि एक्स के सापेक्ष करते हैं तो you into D V बटा डी एक्स मतलब वी का differentiation plus V into U का डिफ्रेंसिएशन। किसी एक को पहले डिफ्रेंसिएशन करते हैं तो दूसरे को बाहर निकाल देते हैं और दूसरे को निकालते हैं तो पहले वाले का डिफ्रेंसिएशन कर देते हैं। तो उस हिसाब से हम पी वी का डिफ्रेंसिएशन करेंगे टी के सापेक्ष, तब देखिए कैसे होगा। पी वी का डिफ्रेंसिएशन टी के सापेक्ष कर रहे हैं तो पी इंटू डी वी बटा D T plus V into D P बटा डी टी बराबर म्यू आर कांस्टेंट है और डी टी बटा डी टी यह इसका मान जो हो जाएगा एक हो जाएगा, इसका डिफ्रेंसिएशन एक होता है। अब इसमें से P D V plus V D P को लिख लेते हैं और बाटा डी टी है, इसको इस साइड भेजेंगे तो हो जाएगा into D T, mu R into D T. अब इसमें से म्यू डी टी का मान जब निकालेंगे तो हो जाएगा P D V plus V D P बटा आर। इसको मान लेते हैं समीकरण दो और इसका मान पुट करेंगे एक में, जो समीकरण एक था। तो समीकरण एक जो था वहाँ पर सी भी, उसके बाद म्यू डी टी का मान यहाँ पर रखेंगे P D V plus V D P बटा आर और प्लस पी डी वी बराबर जीरो। अब इसमें इसको क्या कर रहे हैं, आर से जो है दोनों ए, गुना कर देंगे जब दोनों तरफ तो हमारा इतना आ जाएगा।
फिर आर बराबर हम जानते हैं C P minus C V होता है, इसको लिख दे रहे हैं मेयर्स फार्मूला से, पी बरा, आर बराबर होता है C P minus C V. फिर दोनों को गुना करेंगे, गुना करेंगे तो हो जाएगा P C V into D V plus V C V into D P plus P C P into D V minus P C V D T. यहाँ पर P C V D T यह और फिर यह दोनों कैंसिल हो जाएगा, तब बच जाएगा इतना बराबर जीरो। अब पी भी सी भी से दोनों तरफ भाग दे देते हैं, तो भी से भी कैंसिल हो जाएगा, सी भी से सी भी कैंसिल हो जाएगा, इसमें भी पी से पी कैंसिल हो जाएगा, फिर भी इसमें नहीं है और सी भी भी नहीं है, इसलिए इसको इस तरह लिख देते हैं जीरो बटा, तो किसी भी चीज़ से जीरो, जीरो में किसी भी संख्या से भाग देंगे जीरो आ जाएगा। यहाँ पर हो जाएगा डी पी बटा पी प्लस सी पी बटा सी भी इंटू डी भी बटा भी बराबर जीरो। अब यह भी जानते हैं कि गामा बराबर होता है सी पी बटा सी भी, तो इसका इंटीग्रेशन जब करेंगे तो डी पी बटा पी हो जाएगा, इसका इंटीग्रेशन कर दिए, फिर प्लस गामा, चूँकि सी पी बटा सी भी बराबर होता है गामा, तो गामा लिख दिए, और डी भी बटा भी इसका भी इंटीग्रेशन करेंगे बराबर जीरो। तो जब भी इसका इंटीग्रेशन करेंगे वह एक डी एक्स बटा एक्स का तो होता है लॉग ई एक्स, तो इस तरह डी पी है तो log E P plus gamma log E V, V का भी हो जाएगा बराबर कांस्टेंट, चूँकि कांस्टेंट का डिफ्रेंसिएशन करते हैं तो जीरो होता है, तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो हो जाएगा यहाँ पर कांस्टेंट। अब इसको लॉग ई पी लिख दिए, फिर यहाँ पर जो बगल साइड में रहता है वह हो जाता है गुना में लॉग के रूप में, तो लॉग के यह जो है उसके पावर हो जाएगा वाई के पावर गामा बराबर कांस्टेंट। फिर यह जब गुना में प्लस में रहता है तो गुना में हो जाता है लॉग ई पी भी के पावर गामा बराबर कांस्टेंट। इसलिए यह फार्मूला प्रूफ हो गया कि पी भी के पावर गामा बराबर कांस्टेंट। इसके बाद work done by a ideal gas during adiabatic change, रुद्रोष्म परिवर्तन के दौरान आदर्श गैस द्वारा किया गया कार्य। यह हम लोग को प्राप्त है कि पी भी के पावर गामा बराबर कांस्टेंट, कांस्टेंट को कैसे लिखते हैं। अब यदि हम बॉयल्स के लॉ लगाएंगे, बॉयल्स लॉ, तो उसके अनुसार पी भी बराबर कांस्टेंट होता है, ठीक है। लेकिन एडियाबैटिक चेंज में पी भी के पावर गामा बराबर कांस्टेंट होगा, तो जब कांस्टेंट होगा तो यहाँ पर पी वन और वी वन अलग अलग लिखेंगे, तो पी वन वी वन के पावर गामा बराबर पी टू we to के पावर we to के पावर गामा, ये दोनों बराबर होंगे, बराबर इसको हम मान लेंगे कांस्टेंट।
ठीक है। अब इसमें से P V के पावर गामा बराबर कांस्टेंट है, इसमें से हम P का मान जब निकालेंगे तो K बाटा V के पावर गामा, और वर्क बराबर हम पहले से जान रहे हैं कि P इंटू डी वी होता है। अब इसका इसमें से P का मान रखेंगे तो P का मान K बाटा वाई ए V के पावर गामा है, यहाँ पर लिख दिए, और इंटू डी वी। अब इसको हल करेंगे तो जैसे ही गामा को ऊपर ले जाएंगे तो माइनस में हो जाएगा। किसी भी चीज़ का पावर यदि यहाँ पर है m तो ऊपर जाता है तो हो जाता है ए के पावर माइनस एम। इस सिद्धांत पर इसको लिख दिया गया है v के power minus gamma into D V. और के को बाहर लिख देते हैं और इसका इंटीग्रेशन करेंगे we one से लेकर we to तक। तो पावर जितना रहता है फार्मूला होता है इसका, x के पावर यदि n हो और इसका इंटीग्रेशन करना हो तो हो जाता है x के पावर n plus one बटा n plus one. इस फार्मूला से इसको लिख दिए माइनस गामा प्लस वन बटा minus gamma plus one, plus one को पहले लिख दिए, माइनस को बाद में लिख दिए तो वन माइनस गामा हो गया है we one से लेकर we to तक। अब v के जगह पर we to और we one का मान पुट करेंगे। मान पुट करने पर आ जाएगा आपको one by one minus gamma को कॉमन ले लिए हैं बाहर, के बाटा इतना हो जाएगा, और v के जगह पर we one और फिर यहाँ पर we to रखेंगे, दोनों मान रख दिया गया है। तब यहाँ पर one by one minus gamma into K V one one V one के power one minus gamma into K V two one minus gamma इतना हो जाएगा। चूँकि के से गुना कर दिया गया दोनों में, के का मान इतना होता है, वन में वन रखेंगे, टू में टू रखेंगे, तो जब इसको लिख देंगे, हम यहाँ पर लिख दिए हैं। अब पावर यदि आधार समान हो तो पावर जुड़ जाता है, यह मान यह जो we one और we one जो है जुड़ जाएगा, उसी तरह इसमें से we to और we to जुड़ जाएगा, तो दोनों जुटेगा तो हो जाएगा आपका कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर। तो we one के पावर गामा और we one के पावर वन माइनस गामा जब जुड़ जाएगा तो हो जाएगा केवल we one, power एक रह जाएगा, गामा कट जाएगा, तो हो जाएगा आपका one by one minus gamma into P P one V one minus P two V two. चूँकि इतना बराबर आपको बता दिया गया है कि पी वन we one बराबर कंस्टेंट होगा या म्यू आर टी वन होगा, चूँकि इसमें टेम्परेचर चेंज होता है, हीट चेंज नहीं होता है, इसलिए म्यू आर रहेगा और टी वन जो है यहाँ पर टेम्परेचर को अलग अलग कर दिया गया। उसी तरह से पी टू we to के लिए लिखेंगे तो हो जाएगा आपको पी टू we to बराबर हो जाएगा mu R into T two. ठीक है, अब यहाँ पर मान रखेंगे वन के जगह पर वन और टू के जगह पर टू, टेम्परेचर चेंज कर देंगे, पी वन पी वन के जगह पर म्यू आर टी वन और पी टू we to के जगह पर म्यू आर टी टू लिख देंगे। तब हमारा फार्मूला हो जाएगा डब्ल्यू बराबर म्यू आर इन बटा one minus gamma into T one minus T two.
जहाँ पर यह समझ लीजिएगा कौन क्या है। वर्क डब्ल्यू जो है वर्क है, म्यू मोल है, number of mole, R gas constant है जहाँ आर का मान होता है आठ दशमलव तीन, फिर वन वन है, गामा जो है यहाँ पर रेशियो है सी पी बटा सी वी का। सी पी और सी वी क्या है, तो सी पी जो है कांस्टेंट प्रेशर पर मोलर हीट कैपेसिटी है और सी वी जो है कांस्टेंट वॉल्यूम पर मोलर हीट कैपेसिटी है। टी वन टेम्परेचर है और टी टू भी टेम्परेचर है। अब इस पर क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन कह रहे a cylinder containing one gram molecules of the gas was compressed adiabatically until its temperature rose from सत्ताईस डिग्री सेल्सियस टू संतानवे degree Celsius. Calculate the work done. Gas के एक ग्राम अणु वाले एक सिलेंडर को रुद्रोष्म रूप से तब तक संकुचित किया जाता है जब तक कि उसका टेम्परेचर तापमान 27 डिग्री सेल्सियस से संतानवे डिग्री सेल्सियस नहीं बढ़ जाता। किए गए कार्य की गणना करें। तो सबसे पहले हम गिवन लिखेंगे और यहाँ पर टेम्परेचर को लिख देंगे कितना कितना दिया है। तो टी वन जो हो जाएगा सत्ताईस डिग्री सेल्सियस, इसको केल्विन में चेंज करेंगे। केल्विन में चेंज करने के लिए दो सौ तिहत्तर जोड़ देते हैं सेल्सियस में, सेल्सियस मान में दो सौ तिहत्तर जोड़ेंगे तो हो जाएगा तीन सौ केल्विन। उसी तरह इसमें दो सौ तिहत्तर जोड़ देंगे तो हो जाएगा तीन सौ सत्तर केल्विन। टी वन और टी टू का मान निकल गया। तो हम जानते हैं डब्ल्यू बराबर होता है म्यू आर बटा one minus gamma into T two minus T one. अब यहाँ पर मोलों की संख्या क्वेश्चन में दे दिया है एक, वन ग्राम कह रहा है, इसलिए हो जाएगा यहाँ पर म्यू का मान एक। तो म्यू का मान एक हो जाएगा, आर का मान आठ दशमलव तीन होता है, टी टू का मान इतना दे दिया है और टी वन का मान इतना दिया है, तो ये हो जाएगा आपको वन माइनस, और यहाँ पर गामा का मान जो है क्वेश्चन में ही देगा एक दशमलव पाँच होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन में नहीं दिया है लेकिन इस क्वेश्चन में आपको इतना देना चाहिए, इसको गामा बराबर होगा एक दशमलव पाँच, गलती से छूट गया है, इतना दिया है। ठीक है, तो गामा का मान जब इतना दिया है तो हम इसका मान पुट करेंगे तो हो जाएगा माइनस जीरो दशमलव एक पाँच। अब इसको गुना करेंगे, घटा देंगे तो सत्तर हो जाएगा, गुना कर दीजिएगा तो ये हो जाएगा आपका मान माइनस ग्यारह दशमलव छः जीरो गुना दस के पावर माइनस दो जूल। ध्यान दीजिएगा एक चीज़ जो है आपको इंटीग्रेशन करते समय इसमें हम वर्क में जो बनाए थे यह उल्टे लिखा गया है, यहाँ V two minus V one होगा, जबकि हमने लिख दिया है यहाँ पर मान पहले वन को लिख दिया है, V one minus V two कर दिया है, इसलिए यहाँ पहले से माइनस लग जाएगा, जो आगे जा कर के यहाँ जो मान आपका आएगा लास्ट मान, यहाँ पर टी वन और टी टू जो है यह माइनस में रहेगा, ये वन पहले रहेगा टू बाद में। यदि इसको टू को पहले लिखिएगा तो माइनस हट जाएगा, ठीक है। क्योंकि वी टू का मान पहले रखना है, वी वन का मान बाद में रखना है, लोअर लिमिट बाद में रखते हैं, अपर लिमिट को पहले रखते हैं, जबकि ऐसा उल्टे लिख दिए हैं तो माइनस लगा दीजिएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। Thank you.